Hello and welcome friends, Python सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं। और आज की ये वीडियो है पाइथन प्रोग्रामिंग की। और पाइथन प्रोग्रामिंग में नया क्या सीखेंगे आइए आपको बताता हूं। आज हम पॉप करवाएंगे डिक्शनरी, यानी डिक्शनरी डेटा टाइप की बात करेंगे और जो Pop method होता है उसकी बात करेंगे। तो चलिए नया पेज ले लेते हैं। ये जो पहले ओपन था ये पाइथन की शेल है, यानी पाइथन का होम पेज है। कोडिंग हम यहां नहीं करेंगे, हम यहां पर न्यू पेज ले लेंगे। तो चलिए यहां पर नेम नाम से एक हम बना लेते हैं डिक्शनरी। तो नेम is equal to, यहां पर मैं लिख रहा हूं की और वैल्यू। ध्यान दीजिएगा, की और वैल्यू दो चीजें मैं लिखूंगा। यहां पर लिखा मैंने नेम, नेम यानी मैं नेम लिखूंगा कुछ, ठीक है। मैं किसकी बात कर रहा हूं, नेम की बात कर रहा हूं। यहां पे नेम लिखने का मतलब यह है कि मैं बात करूंगा नेम की, ठीक है, यानी बहुत सारे नाम की बात करूंगा। तो यहां पे लिख दिया नेम, यहां पे लगा दिया कॉलन, ठीक है। अब पहला जो नाम लिखना है उसका नाम है जैसे आर ए एम, राम लिख दिया हमने डबल टेट कोट्स में, ठीक है, कॉमा लगाया। राम किस क्लास में पढ़ते हैं, तो एक मैं यहां पे क्लास नाम से बना लेता हूं, तो ये क्लास कर दिया हमने, ठीक है। अब क्लास राम का क्या है वो हमें देना है और वो हमें यहां पर देना है। जैसे मान लीजिए राम है क्लास फाइव से बिलोंग करते हैं, तो ये यहां पर हम सिर्फ लिख देंगे फाइव, इस तरीके से फाइव आपको लिख देना है, ठीक है। फिर कॉमा लगाएंगे या फिर इस जो लिस्ट है इसको क्लोज करेंगे। तो देखिए इसमें एक की और एक वैल्यू यहाँ पे दोनों चीजें दिख रही हैं। अब हम इसको एक बार चलाएंगे और चलाने से भी पहले यहां पर हम करवाएंगे थोड़ा सा काम, करेंगे थोड़ा सा काम। यहां पे लिखेंगे नेम, ठीक है, डॉट। अब हम इसमें पॉप करवाना चाहते हैं और उससे भी पहले चलिए पहले मैं दिखा देता हूं प्रिंट करवा करके, और ये इसका टाइप दिखा देता हूं। यहां पे लिखता हूं मैं टाइप, टाइप लिखने से आपको ये पता चल जाएगा कि ये कौन सा डेटा टाइप है, डिक्शनरी है या नहीं है। तो यहां लिखा नेम, नेम नाम से ही बनाया था, तो यहां नेम लिख दिया और इसको क्लोज कर दिया। और अब यहां से रन करवाते वक्त ही हम इसको करेंगे सेव। तो यहां से मैं करने जा रहा हूं इसको सेव, तो यहां पर मैं इसको नाम देता हूं dict dot P Y, dot P Y लगा दिया, एंटर कर दिया, एंटर किया, एंटर किया। अब आप देखेंगे तो यहां पे क्लास डिक्ट आ रहा है, यानी ये डिक्शनरी डेटा टाइप है। कैसे पता, ये जो कर्ली ब्रेसेस है इसी से पता चलता है कि ये डिक्शनरी डेटा टाइप है, ठीक है, क्लियर। अब आगे बढ़ते हैं। अब हम थोड़ा सा बात करेंगे किसकी, यहां पर पॉप की बात करेंगे। तो यहां पर पॉप करवा लेते हैं, यानी कि रिमूव करवाना एलिमेंट्स को, उसे कहते हैं पॉप। तो यहां पे नेम नाम से बनाया था तो नेम डॉट पॉप लिखते हैं इस तरीके से। और हम किसको रिमूव करवाना चाहते हैं, नेम को रिमूव करवाना चाहते हैं या क्लास को, तो यहां पर यह देखना होगा। तो यहां पर फिलहाल मैं क्लास को रिमूव करवाना चाहता हूं। कैपिटल स्मॉल का आपको ध्यान रखना, एंटर करवाना है, प्रिंट लिखना है यहाँ पे, और प्रिंट में डबल इंवर्टेड कॉमा नहीं देना है। ये इसको प्रिंट करवाने की, तो यहाँ नेम मैंने दे दिया है और इसको प्रिंट करवा देते हैं। तो यहाँ से इसको प्रिंट करवाते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर हमने रिमूव किसको करवाया है, पॉप किसको करवाया है, क्लास को पॉप करवाया है, जिसकी वजह से यहाँ पर हमें सिर्फ और सिर्फ क्या दिख रहा है, राम दिख रहा है, यानी एक नाम ही हमें दिख रहा है। चलिए अगर इसमें कोई और नाम या सिटी भी ऐड कराना हो तो आप करा सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ सिटी करवाया है, तो देखिए सिटी को ऐड करवा दिया है। अगर मैं यहाँ पर इसको रन करवाता हूं, ठीक है, यहाँ पर फिलहाल अपेंड हम नहीं करवा रहे तो इसको हटा देता हूं यहाँ से।
यहाँ पे मैंने सिटी को ऐड करा दिया और नेम को अब अगर मैं प्रिंट कराता हूं तो इसमें सिटी भी ऐड होकर प्रिंट होगा, ठीक है, सिटी भी साथ साथ प्रिंट हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे सिटी भी प्रिंट होकर आ रही है, तो देखिए देवरिया सिटी प्रिंट होकर आ रही है, ठीक है। इसी तरीके से कुछ और भी ऐड कराना हो, जैसे मान लीजिए स्टेट ऐड कराना है, तो यहां पर आपको क्या करना है, डबल इंवर्टेड कोट्स लगाना है, लिखना है state, S T A T state लिख दिया, और यहाँ पे स्टेट डबल इंवर्टेड कोट्स के बाहर आइए, यहां से लगाइए कॉलन। कॉलन लगाने के बाद आप अपना स्टेट का नाम, जैसे मैं अपने स्टेट का नाम दे देता हूं, वो भी डबल इंवर्टेड कोट्स में ही रहेगा, यूपी, यूपी दे दिया, और यहां पे लगा दीजिएगा कॉमा। बस इतना ही आपको करना है, कॉमा लगा दिया। इसी तरीके से आपको करना है। तो ये पूरी की पूरी लिस्ट हमारे पास तैयार हो गई है, देख सकते हैं, ठीक है। लास्ट वाला जो क्लास है इसको भी हमें डबल इंवर्टेड कोट्स में रखना है, ये भी बात आपको ध्यान देनी है, ठीक है, नहीं तो ये गड़बड़ हो जाएगा। अब अगर प्रिंट कराते हैं तो देखिए इसमें स्टेट का नाम भी प्रिंट होगा, तो ये देख सकते हैं यहां पर स्टेट का नाम भी प्रिंट होकर आ रहा है, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि बात समझ में आ रही हो। ये देखिए स्टेट यूपी प्रिंट हो रहा है कि नहीं, ठीक है, जिसको वापिस से, ठीक है। यहां पर आते हैं नीचे और मैं यहां पर लिखता हूं नेम, क्योंकि नेम नाम से ही बनाया तो नेम डॉट पॉप लिखेंगे, तो ये नेम डॉट पॉप लिखा हमने, और फिर यहां से किसको हम हटा रहे हैं तो उसको डबल इंवर्टेड कोट्स में लिख देना है। जैसे मान लीजिए अभी अभी हमने ऐड किया स्टेट, तो अगर स्टेट को हटाना हो तो पॉप करवाएंगे इसको, यहां लिख देंगे स्टेट, ठीक है। ये सिंपली स्टेट इस तरीके से लिख देना है आपको, और कुछ नहीं करना है। सिंपल वे में यहां से रन पे जाना है और इसको रन करवा देना। जैसे ही रन करवाएंगे तो आप देखेंगे स्टेट इसमें से गायब मिलेगा आपको, स्टेट नहीं दिख रहा है। यही पॉप जो स्टैक है इसका यूज है, ठीक है। पॉप एक प्रकार का स्टैक है, एक फंक्शन है स्टैक का, यही पॉप का यूज है, क्लियर। अब यहाँ पे क्लास को रिमूव कराना है तो आप क्लास दे देंगे, सिटी को रिमूव कराना है तो सिटी दे देंगे, तो इसी तरीके से चलेंगे, ठीक है। अगर आपको ऐड कराना है तो अपेंड देंगे, क्या देंगे, अपेंड, क्लियर। तो I hope की बात समझ में आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो इसको शेयर करें। Thank you for watching this video.